हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech YouTube channel के माध्यम से समस्त eps 95 pensioners भाई बंधु आप सबका हमारे वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नई pension और पुरानी pension के बारे में कि नई pension क्यों ज़्यादा लाभदायक है और पुरानी pension की जो मांग हो रही है ओपीएस की वो क्या है, एनपीएस क्या है, ये सारी बातों पर हम लोग आज चर्चा करेंगे, विचार करेंगे। तो यह खबर लखनऊ से निकल के आ रही है जिस पर हम लोग थोड़ा सा चर्चा और विचार करेंगे। आप सीधा और स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि मुख्य सचिव ने पुरानी व नई pension लाभों के तुलना चार्ट के साथ किया जारी। इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, सारी बातें हम लोग जानेंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो में बने रहे शुरू से लेकर लास्ट तक। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मुख्य सचिव ने ये लाभ गिनाए हैं, जो प्रमुख प्रमुख लाभ है वो कौन-कौन से लाभ हैं नई pension से, ठीक है। तो मुख्य सचिव ने बताया कि एनपीएस के अंतर्गत ग्रेजुएटी, अवकाश, नगदी व सामूहिक बीमा योजना पूर्व की भांति अनुमन्य है। एनपीएस के दायरे वाले किसी भी कर्मी की मृत्यु सेवा काल में होने पर मृतक के आश्रितों को दो विकल्प उपलब्ध है। वे चाहे तो पुरानी pension योजना में अनुमान्य पारिवारिक pension चुने या एनपीएस में किसी भी का चुनाव कर सकते हैं। आगे है, एनपीएस में आच्छादित कर्मचारियों के मृतक आश्रित का सेवा योजना भी संगत नियमों के अधीन अनुमन्य है। एनपीएस के अंतर्गत pension खाते के अतिरिक्त जीपीएफ के तहत खाता खोलने का भी प्रावधान है। एनपीएस के कर्मचारी को वेतन का 10% अंशदान देना होता है, जबकि राज्य सरकार 14% अंशदान देती है। कर्मचारी चाहे तो अपना अंशदान बढ़ा सकते हैं, ये एक बड़ा लाभ इसमें है। एनपीएस में रिस्क को न्यूनतम स्तर पर किया गया है। जमा धनराशि का 85% सिक्योरिटी में निवेश किया जाता है, जिसमें कोई रिस्क नहीं है। बाकी 15% प्रोफेशनल फंड मैनेजर के माध्यम से निवेश किया जाता है। वर्तमान में एनपीएस के अंतर्गत जमा राशि का ग्रोथ करीब 9.5% तक है, जबकि जीपीएफ में मात्र 7.1% का ग्रोथ मिल रहा है। एनपीएस में भी सेवानिवृत्त कर्मचारियों को चिकित्सा प्रतिपूर्ति तथा कैशलेस इलाज की सुविधा पूर्वतः मिलती रहेगी। ये हो गया नई pension की जो भी लाभ है, जो मुख्य सचिव ने लाभ गिनाए हैं, उन लाभों की ये सूची है। इसे आप लोग देख सकते हैं बखूबी अच्छे से। तो चलिए थोड़ा सा हम इसके नीचे की लाइन को पढ़ते हैं। तो नगद भुगतान व मासिक pension ज़्यादा। मुख्य सचिव ने कहा कि जनवरी 2006 के ग्रेड पे दो हज़ार रुपये पे नियुक्त समूह ग के कार्मिक का 31 दिसंबर दो हज़ार सैंतीस में रिटायरमेंट मानते हुए पुराने व नई pension स्कीम के लाभों की गणना कराई। पुराने pension में रिटायरमेंट के समय इस कर्मी की pension तीस हज़ार दो सौ रुपये बनेगी, लेकिन चालीस प्रतिशत राशिकरण के नगद भुगतान के बाद बची धनराशि की मासिक pension अठारह हज़ार एक सौ बीस रुपये मिला करेगी। इसके अलावा सेवानिवृत्ति के समय ग्रेजुएटी व चालीस प्रतिशत राशि का धनराशि मिलाकर कुल बाईस चौरानवे जीरो अट्ठाईस रुपये नगद भुगतान होगा। दूसरी ओर नई pension स्कीम में रिटायरमेंट के समय बीस हज़ार चार सौ तीस रुपये pension बनेगी। यही एनपीएस के तहत जमा धनराशि में अर्जित आय का साठ प्रतिशत हिस्सा नगद भुगतान कर दिया जाता है। इन कार्मिक को ग्रेजुएट व नगद भुगतान की कुल राशि बहत्तर इकतालीस एक सौ साठ रुपये मिलेगी। नई pension में मासिक pension बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये बनेगी। इस तरह रिटायरमेंट के समय नगद लाभ करीब उन उनचास सैंतालीस एक सौ बत्तीस रुपये अधिक होगा, जबकि pension तेईस हज़ार सॉरी दो हज़ार तीन सौ तीस रुपये प्रति माह अधिक मिलेगी। इसी तरह समूह घ के कार्मिक के लाभ की गणना कर स्पष्ट किया गया है। अधिकारी का कहना है कि पुरानी pension में डीए के साथ वृद्धि की जरूरी जरूर व्यवस्था है। इस पर नई pension में रिटायरमेंट के समय जो अधिक राशि मिलती है वह उसका निवेश कर दिया जाए तो डीए के लाभ भी अधिक होंगे, डीए में भी लाभ अधिक होगा। इस प्रकार की बातें जो गिनाई गई है कि नई pension में किस किस प्रकार की और कितना प्रतिशत का लाभ होने वाला है, और साथ ही साथ में कुछ उनकी प्रमुख रूप से जो भी लाभ हैं उनकी भी एक सूची बना के गिनाई गई है। तो नई pension और पुरानी pension में जो भी बातें हमारे समझ में आई हैं वो मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पे साझा कर दिया हूँ इस पेपर के माध्यम से। आपका क्या कहना है, आपका क्या राय है, आपका क्या विचार है, आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।